हेलो एवरिवन कैसे आप सब वेलकम टू अफेर्स कलाउड वी लर्न टू लीड मेरा नाम है विकास और आज का सेशन बहुत ही अच्छा होने वाला है तो guys आईए अपनी वीडियो स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो में हम कुछ important weekly current affairs देखेंगे अप्रेल के बहुत अच्छे questions लाया हूँ आपके लिए बहुत helpful रहेंगे आपके preparation में बस आपका काम ये होना चाहिए कि आप जो भी question मैं आपको पढ़ाऊ जो भी information मैं आपको question में दूँ आप उसको side by side note करके चले जल्द बाजी में वीडियो कभी नहीं देखनी है जो भी पढ़ा रहा हूँ उसको note करके चले क्योंकि कल को आप जब revise करेंगे तो आप वीडियो देखने में आलस मान जाएंगे लेकिन अपने notes पढ़ेंगे तो 2 minute में आपको एकदम one liner format में question कराऊंगा और आपको one liner format में ही आपके notes बनाने हैं तो आएए देखते हैं हमारी एक app है Carriers Cloud के नाम से जो आप Play Store से जाके डाउनलोड कर सकते हैं जैसे ही आप Play Store से application को डाउनलोड करते हैं इंस्टॉल करते हैं आपके पास ऐसा page खुलेगा एक उस पर आपको जाके अ इस window में आपको देखेंगे तो आपको current affairs के section दिखेगा यहाँ पर आपको current affairs इस पर click करते ही आप हमारी current affairs के section में आ जाएंगे हमारा current affairs का section है जो हम आपको course प्रोवाइड करते हैं application में बहुत अच्छा course है आपकी preparation में बहुत जादा help होने वाली है मैं आपको बता देता ह यह course ऐसा है कि आपको कम से कम एक ही question आप कम से कम चार से पांच बार revise करेंगे इतना helpful रहने वाला आपके लिए देखते हम आपको क्या provide करते हैं हम आपको current affairs हिंदी में provide करते हैं और हिंदी के साथ साथ हम English में भी provide करते हैं जो content होता है वो भी हिंदी में लिखा होता है पह के आप जिसकी अपनी practice कर सकते हैं और यह बहुत helpful होता है revision में question answers मिलेंगे आपको current affairs के current affairs format question answer के format में फिर ऐसे ही आपको weekly मिलेगा जो आपके पूरे week के questions आप daily questions आपको PDF मिलेगी उन में से जो important questions होंगे उनका आपका एक तो quiz होगा करेगा हर week 50 question का quiz बहुत होता है आपको 50 question week के मतलब सारे important question आगए उसके साथ question answer format में आपको हिंदी की ebook प्रोवाइड होगी जिसमें आपको सारे paragraph wise या फिर एक question answer format में आपको सारे week के current affairs मिलेंगे ऐसे ही फिर तीसरा हम आपको provide करेंगे monthly PDF PDF आपकी हिंदी में ही होगी आपको top 100 question answers मिलेंगे ठीक है जो पूरे महिने के 100 important questions हैं वो आपको एक PDF प्रोवाइड की जाएगी उसमें मिलेंगे आपको question answer format में भी provide होगे तो आप देख रहे हैं हम आपको कितनी अच्छी चीज और यह आपका पूरा एक साल का course होता है आपको दो course के option मिलेंगे एक तो होगा for one year एक होगा for two year अगर आप new aspirant है आपक साल का course भी purchase कर सकते हैं important thing इसकी बात यह है कि हम आपको अलग banking awareness के भी questions प्रोवाइड करते हैं bank से related जो आपके questions होंगे सब इसमें हम अपना course में cover कर देते हैं बहुत अच्छा content होता है content में आपको कोई शिकायत नहीं होगी and daily update होता है आपको daily PDF मिलेंगी उसकी भी कोई attention ल help मिलेंगी अब कच questions होते हैं जैसे कि कई सारे important days हो गए महिने के फिर books और authors कौन सी book release हुई है कौन सी author ने क्या book अभी publish की है फिर उसके बाद indexes हो गए reports हो गई ठीक है फिर कोई festival celebrate किया गया है या कोई योजना आई है तो यह काफी सारे topics होते हैं तो यह topic wise current affairs भी हम आपको 20 type के pdf provide करते हैं जिसमें 20 अलग-अलग topics होते हैं और यह आपको हर महिने update होती रहती हैं यह चीज़ तो सोचिए आपको कितना अच्छा package मिल रहा है कितना अच्छा course मिल रहा है ठीक है इसके अलावा देखो कितनी सारी चीज़े provide कर रहे हैं हम आपको इसके अलावा state current affairs हर state के current affairs भी आपको individually provide होते हैं इसके सार्थ ठेक है तो देखिए हम आपके लिए कितनी महनत कर रहे हैं आपको कुछ नहीं करना आपको सिरफ subscribe बटन दबाना है और हमारे channel को subscribe करना है इसके अलावा आपको course का तो हम मैंने बता दिया कि course purchase करना है क्या course होगा अब आपके लिए एक बहुत helpful चीज जैसे ही आप course को purchase करते हैं और आप check out करने वाले होते हैं तो आप विकास 10 promo code यूज कीजिए विकास 10 यूज करते ही जैसे आप promo code में डालेंगे नहीं तो आपको सीधा 10% का discount मिल जाएगा extra 10% वहापे जो discount होगा वो अलग होगा लेकिन उसके अलावा चलो अपनी वीडियो फिर start करते हैं तो आएए friends अपना पहला question देखते हैं पहला question कह रहा है which organization released investment opportunities in health sector report that predicts investment in health sector to reach 372 billion dollar by 2022 मतलब कौन एक report आई है recently investment opportunities in health sector क्या इस report को किस organization ने release किया है पहले तो ये देखते हैं ये release किया गया है नितियायोग द्वारा ठीक है फिर इस report में कह रहा है कि जो health sector है ना मारा health sector में जो हमारी investment होगी वो increase कर जाएगी 372 billion US dollar इंडिया में इतना और invest होगा कब तक health sector में 2022 तक ठीक है ये information याद रखने की important है कि 2022 तक इंडिया की health sector में 372 billion dollar की investment और होगी और ये report release किया है नितियायोग द्वारा ठीक है एक चीज़ और जो हमारा health sector है ना ये एक constant growth rate दिखा रहा है CAGR की CAGR होता है compound annual growth rate ठीक है और इसकी जो growth rate रही है वो रही है 22% की और ये जो दिखा रहा है growth at CAGR ये है since 2016 ठीक है चलो CAGR होता आपका compound annual growth rate चलिए next question next question है आपका which where was the joint military exercise वाजर परहार 2021 conducted between India and USA special forces सबसे पहली चीज़ तो याद रखिए वजरा परहार 2021 ठीक है किन के बीच होती है ये ये होती है आपकी India and USA के बीच आप ये पूचा गया कि कहां पे हुई थी ये 2021 की वजर परहार exercise किदर conduct की गई थी ये conduct की गई थी हिमाचल परदेश में ठीक है इसके अलावा इससे related जो चीज़ याद रखनी है आपको वो है क कि 2021 में जो ये हुआ है यापका 11th edition हुआ है 11th edition of this exercise ठीक between India and USA और at special forces training school बहकोल हिमाचल परदेश में भी कहा हुआ है at special training school जिसका नाम है बखलो इन हिमाचल परदेश ओल्राइट ठीक है इसके अलावा चीज़ याद रखना कि इंडिया और USA की जो navies है उन्होंने एक और सो अलग से exercise conduct की थी जिसका नाम है पैसिक्स ठीक है और यह पैसिक्स किदर हुई थी यह आपकी बे आफ बेंगॉल में conduct हुई थी यह exercise इंडिया और USA की navies ने conduct कर आई थी ठीक है तो joint military exercise वजर प्रहार इंडिया और USA के बीच में होती है और यह कहां पे हुई है हिमाचल प्रदेश में चलिए next next question है which country recently signed four agreements with India to provide financial support worth रुपीज 1.93 करोड for health development projects health development projects में इंडिया में किस country ने 4 agreements sign किया है और 1.93 करोड का invest किया है किस country कर रही है यह काम इंडिया में यह आपकी जापान जापान ने investment दिखाई अभी ठीक है चलिए इसकी चीज़ देखते हैं इंडिया एंड जापान ने न मिलके इंडिया एंड जापान दोनों ने मिलके कितने चार agreements किया है amount याद रखना 1.93 करोड रुपीज ठीक है यह चीज़ important है इसके अलावा याद रखिए under this Japan will support healthcare projects under GGP scheme in India इंडिया में GGP scheme के under Japan healthcare में invest करेगा फिर आपका अगर देखें तो GGP क्या होता है GGP है आपका grant assistance grant assistance assistance होता है सहयोग देना help करना assistance for grassroot projects for grassroot projects under GGP हमारे जपान इंडिया में invest कर रहा है healthcare sector में और याद रखना GGP से related याद रख लो अपके यह GGP कब इंट्रोड्यूस की गई थी 1989 में ठीक है तो जपान इंडिया में invest कर रहा है जिसने चार agreement sign किया है तो चलो next question देखते है next question कह रहा है हमारा which Indian Naval Air Squadron nicknamed as Cobra celebrated its Diamond Jubilee Diamond Jubilee celebrate किया है recently एक Indian Naval Air Squadron ने जिसका नाम है Cobra यह देखते हैं Indian Naval Air Squad ठीक है इसका एक और नाम है जिसका नाम है जो है Cobra's इन्होंने अपनी Diamond Jubilee celebrate की देखो question से ही मैं कितनी सारी information आपको provide कर रहा हूँ Cobra's नाम Diamond Jubilee celebrate की तो यह पूछा है कि recently नेकनेंड है recently celebrated as Indian Jubilee Squadron का नाम पूछा है Diamond Jubilee जिसने celebrate की और जो squadron का नाम है वो है आपका INAS 310 ठीक है INAS 310 Squadron का नाम है next next question आपका to which country the new development bank approved a loan worth rupees 1 billion dollar as COVID-19 assistance during the 6th annual meeting of the board of governors of NDB that was virtually attended by the Nirmala Sitaramanji Nirmala Sitaramanji ने recently a virtually meeting attend की थी during the 6th annual meeting of the board of governors of NDB NDB क्या आपका new development bank ठीक है NDB new development bank इसको पहले हम कहते थे bricks development bank ठीक है headquarter का है इसका इसका headquarter है आपका शांगाय में all right और ये जो meeting होई थी आपकी ये 6th annual meeting होई थी कहाँ पहले होई थी ये होई आपकी New Delhi में ठीक है इनको attend किस ने किया था Nirmala Sitaramanji ने attend किया था ठीक तो ये कह रहा है कि to which country new development bank approved a loan worth रुपीज 1 billion dollar as a COVID-19 assistance के लिए किस country को loan प्रोवाइड किया है ये किया है Russia को all right ड्रशिया को ये loan प्रोवाइड किया गया है चलिए next question अगला question कह रहा है which organization is setting up two underseize cables eco and bifrost to connect Indonesia and USA for improving internet connectivity question कह रहा है देखो कि दो underseize cable underseize cable लगाई गई है एक का नाम है eco दूसरी आपकी bifrost ये दोनों आपकी underseize cable है जो किसको connect करेंगी ये connect करेंगी Indonesia and USA को connect किस लिए है ये ताकि improving internet connectivity improving internet connectivity internet की speed भणाने के लिए connectivity अच्छी हो जादा लोगों तक internet पहुँचे इसके लिए दो underseize cable आई है eco and bifrost ये इंडोनेशय और USA को connect करेंगी question कह रहा है आपको कि कौन सी company ये लाई है किस organization ने ये start किया या लाया है ये है facebook all right ये है facebook ने ठीक है देखो question को आप पढ़ना सीखिए question में क्या होता है हम अभी preparation कर रहे है हम तैयारी कर रहे है हम उस stage पे नहीं है कि हम अभी exam दे रहे हैं देखो question नहीं बता दिया कि दो cable है eco and by frost Indonesia और USA क्या किस लिए है connectivity के लिए कौन लाया facebook तो ये question ही है आपको इतनी सारी information प्रोवाइड कर देते हैं all right next so next question is who received the saraswati samman 2020 for his novel sanatan sanatan के लिए किस व्यक्ति को saraswati samman 2020 से sammanit किया गया है sanatan novel के लिए किन को sammanit किया गया है बताओ यह है शरण कुमार लिंबाले जी शरण कुमार लिंबाले जी को saraswati samman से awarded किया गया है for his novel sanatan saraswati samman कौन देता है kk birla foundation important है कई बार पूछा गया है ये question कि saraswati samman किस foundation या किस के द्वारा दिया जाता है ये दिया जाता है kk birla foundation द्वारा ठीक है फिर अगर हम sanatan novel की बात करें ये आपकी 2008 में published है और ये एक marathi novel है ये आपकी marathi novel है ठीक है और इसका ये saraswati samman का 30th edition है अल्राइट चलिए next which organization launched ice gate portal a single portal for filing all registrations and bills of the entry in India किस organization ने ice gate portal खोला है ये एक single portal है for filing all registrations and bills of entry in India ice portal याद रखिये बस important question mark करके चलिएगा किस organization ने ice gate portal आपका खोल रहा है ये किस ने खोला है बताइए ये खोला आपके Central Board of Indirect Taxes and Customs ने Central Board of Indirect Taxes and Customs ने ये आपका ice gate portal खोला है ठीक है चलिए ice gate portal के अगर full form देख लें तो ice gate क्या होता है Indian Customs and Central Exercise Electronics Gateway single portal for all documentation and duty payments important चीज़ इसमें बस आपको एक तो ये याद रखनी है किस ने publish किया ये किस ने launch किया है और ice gate की full form भी याद रखिए क्या पता पूछें आपसे ice gate होता है Indian Customs and Central Exercise एक्साइज इलेक्साइज इलेक्ट्रोनिक गेटवे ठीक है Indian Customs and Central एक्साइज इलेक्ट्रोनिक गेटवे ये आपका होता है ice gate की full form और ice gate start ये portal किस ने start किया ये किया Central Board of Indirect Taxes and Customs ने चलिए next question देखते है आपका अगला question कह रहा है which country topped the medal tally in 2021 ISSF shooting world cup that was held in New Delhi New Delhi में recently एक shooting world cup हुआ था shooting world cup ठीक है कहां पे हुआ था New Delhi में ठीक है क्या हुआ था इसको क्या कहते है 2021 ISSF विक बोल दिखिए ठीक है shooting world cup फिर इसमें पूछा है कि which country topped the medal tally medal tally किस country ने top किया था ये बता दो बताओ ये किया है आपकी India ने top ठीक है India ने medal tally top किया याद रखिएगा इंडिया को जो total medals मिले वो है 30 medals ठीक second position पे रहा आपका कौन USA ठीक third position पे रहा आपका Italy USA को मिले आपके 8 medals Italy को मिले आपके 4 medals अगर हम इंडिया की बात करें इंडिया में हमें मिले 15 gold 9 silver और 6 bronze ठीक है चलिये next question देखते हैं आपका next question कह रहा है who won the gold medal in the 2021 ISSF World Cup in the women's 25 meter pistol event 25 meter pistol event में women's category में किसको gold medal मिला है at World Cup ISSF International Shooting World Cup जो भी हमने उपर देखा आपका कि ये Shooting World Cup हुआ था New Delhi में इसमें किन को gold medal मिला है 25 meter pistol event में ये है आपकी चिंकी यादव चिंकी यादव को gold मिला ठीक है ये तो हमने देख लिया फिर अगर मैं बात करूँ ये तो था 25 meter pistol event अगर मैं बात करूँ 10 meter air pistol की 10 meter air pistol में किन को gold मिला ये थे आपकी यश्विनी सिंग देशवाल यश्विनी सिंग देशवाल ठीक है इनको 10 meter air pistol में आपको gold medal मिला 25 meter pistol event में मिला चिंकी यादव को ठीक है चलिए अगला question देखते है अगला question है फिर से पढ़िये question को what is the total financial outlay of the production linked incentive schemes for food processing industries that facilitates manufacturing को facilitate करते है branding को and marketing of four good products ये पूछे total financing outlay total amount क्या है उसका ये है आपका बताओ कितना है 10,900 करोड रुपे ठीक है 10,900 करोड रुपे next अगला question है देखो what was the key point discussed key point discussed by the external affairs minister S.J. Shankar in the 17th BIMSTAC ministerial meeting अभी recently 17th edition हुआ था ये question पूछा जा सकता है कि BIMSTAC edition का अभी कौन सा edition हुआ था मतलब BIMSTAC meeting का कौन सा edition हुआ था तो 17th edition हुआ था BIMSTAC का BIMSTAC की full form क्या आपको पता है अगर पता है तो comment करो BIMSTAC होता है the Bay of Bengal initiative for multi-sectoral technical and economic corporation देखो the Bay of Bengal initiative for multi-sectoral technical and economic corporation ये आपकी होती है BIMSTAC की full form 17th edition हुई थी ठीक है meet इसकी कहाँ पे हुई थी 17th edition तो हो गई लेकिन किस जगह पे हुई थी ये भी पूछा जा सकता है तो ये देखते है ये हुई थी आपकी Colombo श्रीलंका में Colombo श्रीलंका में आपकी ये meeting हुई थी 17th BIMSTEC की ठीक है free movement of people and goods between BIMSTEC countries proposed की गई थी इस plan में कि जो movement होगी लोगों की और goods की एक देश है दूसरे देश के बीच में अंडर जो BIMSTEC countries है मतलब BIMSTEC के अंडर जो countries आते है उसमें ये proposed किया गया कि free movement का तो ये कहा जा रहा है question ये कह रहा है कि what is the key point discussed by external awareness minister S.J. Shankar in the 17th BIMSTEC ministerial meeting क्या discuss किया गया था ये था master connectivity plan बोला ना मैंने जैसे कि free movement of people and goods मतलब connectivity के लिए की ज़ादा connectivity हो सके BIMSTEC countries में जो BIMSTEC की countries है ठीक है फिर ये भी पूचा जा सकता है कि इंडिया के किस person ने BIMSTEC की 7th edition की meeting को वहापे attend किया वो थे हमारे external minister S.J. Shankar आल राइट चलिए ये next question देखते है next question के रहा है April 2021 में Indian Air Force ने receive किया 4th batch of 3 Rafale fighter jets from France totally how many Rafale jets were ordered by India पहले कहा पर आये थे पहले आपके अंबाला में आये थे आपको याद है फिर कह रहा है कि अब और आए है कि 4th batch अब 4th batch आया पहला batch आया अंबाला में important याद रखने का वो है आपको 2nd 3rd batch इंतरा important date place मत याद रखना अब कह रहा है 4th batch आया है 3 Rafale jets ओ रहे है France से आये अब ये कह रहा है total कितने order करे थे इंडिया ने total order किये थे 36 ठीक है हम बात कर रहे है Rafale की ठीक है 36 लिए गए ठीक है पहला batch किदर आया था आपका या आया था अंबाला में ठीक है अंबाला में first squadron batch कह लिजिए या squadron कह लिजिए ठीक है फिर total amount कितना खर्चा किया गए है रफाइल jets पर ये किया गए है 59,000 करोड रुपीज ठीक है इक नई कमपनी बननी है किसके अंडर National Payments Corporation of India के द्वारा उस कमपनी का नाम पूछा गया आपसे की कमपनी का नाम बता दो क्या है ये आपका NPCI National Payments Corporation of India भारत बिल पे लिमिटेड ठीक है भारत बिल पे लिमिटेड चलिए next UK's CDC Group and India's Northern R Capital Limited entered into a partnership through which CDC Group will invest Rs. 320 करोड in six of the leading microfinancing institutions what is the financial tool used in this investment कह रहा है कि UK's CDC Group और India का North R Capital Group एक partnership में enter किये हैं through which CDC Group will invest Rs. 320 करोड रुपे in six of the leading microfinancing institutions UK के CDC Group invest करेंगे इंडिया में 320 करोड रुपे इंडिया के 6 leading microfinancing institutions में ये कह रहा है what is the financial tool used in this investment financial tool क्या use किया गया है इस investment में ये है non-convertible debentures non-convertible debentures चलिए next अगला question है who is set to receive the 51st दादा साहिब फाल के अवार्ड फॉर्ड फॉर्ड नोटेबल contribution to the film industry 51st दादा साहिब फाल के अवार्ड ये किस में दिया जाता है ये एक highest honor है film industry का अभी 51st edition celebrate किया गया कब 2021 में ठीक है अब पूछ बोला गया है कि किन को सम्मानित किया गया है 51st दादा साहिब फाल के अवार्ड से ये है आपके रजनी कांत जी को ठीक है रजनी कांत जी को इसके अलावा याद रखिएगा रजनी कांत जी को ही पदमा विबूशन मिला था 2016 में पदमा विबूशन मिला था 2016 में और category पूछा जाए तो in the field of arts ठीक है आर्ट में मिला था ये तो देखा हमने 50th दादा साहिब फाल के अवार्ड अगर हम बात करें ये हमने देखा 51st अगर हम बात करें 50th edition की 50th edition किन को मिला था वो उनको अमिताब बच्चन जी को सम्मानित किया गया था 50th दादा साहिब फाल के अवार्ड से मतलब 2000 लास्ट जू मिला था अमिताब बच्चन जी को अमिताब बच्चन जी को सम्मानित किया गया 50th दादा साहिब फाल के अवार्ड से और लेटेस्ट हमारा 51st ये राजनी कान जी को सम्मानित किया गया 51st edition of दादा साहिब फाल के अवार्ड से चलिए next who authored who authored the book in the dream house that won the 2021 red bones folio literacy prize red bones folio literacy prize 2021 का who authored the book in the dream house इनको मिला तो देखते हैं red bones folio literacy prize ये किसको मिला है ये मिला है in the dream house देखो question कितने अच्छे हैं कई पार question पूछा जाता है किस book को मिला यहाँ पूछा गया है book का नाम दे दिया अब यहाँ पूछा गया आप से किन के author कौन है इस book के वो बताओ तो वो है आपके Cameron Mario Macando ठीक है Cameron Mario Macando ये आपके in the dream house book के author है और इनको जो book अभी award मिला है वो है 2021 का Rath Bones Fall Your Literacy Prize चलिए next who was appointed as the brand ambassador of the general insurance company digit insurance digit insurance के कौन brand ambassador बने है recently digit insurance के ये बने है आपके विराट को ली ठीक है digit insurance digit insurance का अगर मैं headquarter बताओ ये है आपका Bangalore में Bangalore में फिर अगर मैं आपकी chairman की बात करूँ chairman कौन है chairman आपके कमेश गोयल कमेश गोयल ये आपके chairman है digit insurance के ठीक है चलिए next who was appointed as the prime minister of Slovakia in April 2021 prime minister बने है कहा के Slovakia के कौन बने है बताओ Edward Heger Edward Heger आपके PM बने है स्कलोवा किया के ठीक है फिर इससे related एक चीज और याद रखना कि जो former PM थे मतलब जो इनसे पुराने PM थे उनको क्या बना दिया गया है finance minister finance minister बन गया है ठीक capital की बात करूँ अगर मैं स्कलोवा किया की capital है ब्रा टिस्टा लावा ब्रा टिस्टा लावा करंसी क्या है स्कलोवा किया की करंसी है आपकी यूरो ठीक है और Edward Heger Edward Heger आपके PM बन गई है स्कलोवा किया के चलिए next देखते है next question कह रहा है who was appointed as the additional director additional director of Britannia Industries Limited Britannia Industries Limited के additional director किन को बनाया गया है ये बनाया गया है उरिजीत पतेल जी ठीक है उरिजीत पतेल आपके क्या थे former governor of RBI former governor of RBI ठीक है फिर अगर मैं BP कनूगो की बात करूँ BP कनूगो retires he was the deputy governor of RBI ये deputy governor of RBI रह चुके है ठीक है और नया additional director किन को बनाया गया Britannia Industries का वो है आपके उरिजीत पतेल चलिए next अगला question है when was the world autism awareness day annually observed by the United Nations United Nations द्वारा world autism awareness day कब observe किया जाता है ये celebrate किया जाता है 2 अप्रेल को ठीक है और जो इस बार का campaign था campaign जो चला था वो था hashtag light it up blue light it up blue ठीक है ये camping था इस बार का world autism awareness day का जो कि 2 अप्रेल को celebrate किया गया next question अगला question कह रहा है which is the first state in India to commission farm based solar power projects under PM कुसुम scheme PM कुसुम scheme के under पहली state बनी है जो कि commission करेगी farm based solar power projects ठीक है चलो कौन सी state बनी है पहले ये देख लेते हैं वो तो बनी है आपकी राजिस्थान ठीक अब PM कुसुम देखते हैं PM कुसुम क्या है किसान ऊर्जा सुरक्षा एवाम उठ्थान महाभियान ये है PM से प्रधान मंत्री किसान ऊर्जा सुरक्षा एवाम उठ्थान महाभियान यह है आपकी कुसुम ठीक है यह initiative था किसका new and renewable energy in 2019 यह initiative कब स्टार्ट हुआ था 2019 में कि renewable energy का जाधा use करें इसलिए ठीक very good चलो राजिस्थान बनी पहली state जो commission करेगी farm based solar power projects को under PM कुसुम अगर मैं राजिस्थान की बात करूँ तो cm बता दो राजिस्थान के कौन है यह अशोक गैलोड जी फिर capital क्या है जैपुर राजिस्थान की ठीक है चलिए next what is the world merchandise trade volume growth for 2021 प्रोजेक्टेड बाई WTO world merchandise trade volume growth 2021 की as producted by WTO is 8% ठीक है 8% है 2019 में यह थी 0.2% 2020 में यह हो गई minus 5.3% 21 में हो गई यह 8% और 2022 में expect की जा रही है यह हो जाएगी 4% ठीक है very good WTO की बात करें WTO की recently नगोजी ओकॉन्जो नगोजी ओकॉन्जो यह वला यह क्या बनी है यह बनी है आपकी 27th director general of WTO पहली African women to lead WTO यही है ठीक है WTO की बात करें 1995 में बना था headquarter है इसका Geneva Switzerland में ठीक चलो next next question है which international organization released forest governance by indigenous and tribal peoples report that highlights the importance of indigenous and tribal people as the guardian of forest जो tribal और indigenous people है इनको guardian of forest घोशित कर दिया गया है as per the report forest governance by indigenous and tribal people पूछा जा रहा है कि किस international organization ने यह report release की यह आपकी की गई FAO जी हो है Food and Agriculture Organization ठीक है इन्होंने यह book report release की next अगला question है आपका In April 2021 किस ने approve किया loan worth 32 million dollar का two dash for improving its management capacity and quality health service Quality health service को improve करने के लिए किस state के एक किस organization ने 32 million dollar का loan approve किया 32 million dollar आपका हो जाता है roughly around मैं बात करूँ तो यह हो जाएगा 230 करोड रुपे कुछ पड़ेगा To be precise यह है आपका 234.80 करोड रुपी ठीक चलिए यह थे हो हमने देख लिए 234 करोड रुपे का फिर यह बात किया रहा है किस ने approve किया यह एक तो approve किया वर्ल्ड बैंक ने और किस state के management capacity and quality health service को improve करने के लिए वो थी मिजोरम को ठीक है वर्ल्ड बैंक ने 234 करोड रुपे का loan अप्रूव किया है मिजोरम की management and capacity for and quality of health services को increase करने के लिए ठीक है चलिए very good next देखते है चलो इसमें एक चीज़ और देख लो world bank की बात हो रही है तो world bank के president कौन है world bank के president कौन है यह है डैविड मलपास डैविड मलपास और headquarter का है world bank का मैंने बताया ना bank का और IMF International Monetary Fund हो गया दोनों पैसे से related है दोनों पैसे से related है तो इन दोनों का headquarter होग आपका Washington DC में जो भी चीज पैसे से related होगी पैसे से related सब कुछ है बड़ जैसे world bank आ गया bank पैसा देखेगा International Monetary Fund तो fund आ गया पैसे से तो इन दोनों का headquarter का है Washington DC में चलिए next next question है हमारा which state government recently got approval for financial assistance from the world bank and Asian infrastructure investment bank for its 300 million USD canal-based drinking water project एक canal-based drinking water project के लिए 300 million US dollar का एक loan या फिर financial assistance अप्रूव हो है कि state government के लिए by world bank and Asian infrastructure investment bank world bank and AIIB मिल के इनों ने कितना 300 million US dollar का एक financial assistance अप्रूव किया है किस लिए canal-based drinking water project के लिए कि state के लिए इंडिया की वो है पंजाब ठीक है पंजाब के लिए अगर मैं AIIB की बात करूँ AIIB की Asian infrastructure investment bank President कौन है या के President है आपके जिन लिकुन ठीक Headquarter है आपका Beijing में Beijing का है चाइना में ठीक है लाओ कर दिया अपने customers को in the US ये किया गया PayPal द्वारा PayPal ने cryptocurrencies में इंवेस्ट करने के लिए लाओ कर दिया गया ये PayPal एक US की company है ठीक है वेरी गुड PayPal आपको याँ पता होना चीए ये पहले एलन मस्क की company थी इनोंने फिर इसको बेच दिया और फिर उन्होंने अपने सारे Tesla, Boring Company, Neuralink इन सब को बनाया ओल राइट ठीक है PayPal के अब कौन है CEO PayPal के अब CEO है Dan Shulman ठीक Headquarter का है PayPal का ये है California में California का है USA में ठीक चलिए next Who was awarded with the Kalinga Ratna Samman for the year 2021 for his contribution to Odea Literature Kalinga Ratna Samman Kalinga Ratna Samman ये Award Annual Award होता है Annual Samman ठीक है By Sarlah Saitya Sansat देता है इसको 2007 से दे रहा है और ये फिल्ट दिया जाता है Odisha या Odea Literature में तो एक बार देख लेते है Note prepare करा देता हूं आपका Ratna Samman ठीक ये दिया जाता है किसमे? Odea Literature में 2007 से दिया जा रहा है ये मतलब 2007 में स्टार्ट हुआ था देता कौन है इस Award को? सर्ला साहित्य संसद सर्ला साहित्य संसद इस Award को देते हैं ठीक चलो ये हो गया फिर ये Award किन को दिया गया था इस बार? किन को सम्मानित किया गया? कलिंगा रतना सम्मान से 2021 के ये है बिश्वा भूसन हरी चंदन बिश्वा भूसन हरी चंदन जी को कलिंगा रतना सम्मान से सम्मानित किया गया ओडिया लिट्रेचर में 2007 में ये Award स्टार्ट हुआ था और देता कौन है? सर्ला साहित्य संसद ठीक है नेक्स्ट वो पैसे नहीं दे पाए तो उन्होंने 1200 करोड रुपे का सेंसेंट क्रूज संटर और रिलाईंत इंफ्रस्टुक्शर लिमिटेड का क्या कर लिया? एक्वायर कर लिया तो किस बैंक ने करा है ये काम? ये बताईए ठीक है? कि विश बैंक डिड दिड इस ये है बतव बैंक का नाम ये है आपका येस बैंक ठीक है, येस बैंक ने एक्वायर किया, सेंटा क्रू सेंटर को, ठीक है, चलिए, नेक्स्ट क्वेस्टन, पूरा question ने information से बढ़ा हुआ है ये तो, ठीक है, किसके लिए बनाई गई है, indian army and indian air force के लिए बनाई गई है, indigenously made है, और अब पूछा जा रहा है कि ये किस organization ने बनाई है, ये बनाई है, ये बनाई है आपकी भारत dynamics ने, ठीक है, ये बनाई है आपकी भारत dynamics ने, अल्राइट, फिर एक चीज़ और याद रखना कि इसमें भारत dynamics ने, जो हमने बात किना है, indigenously made surface to air missile है, indigenously made surface to air missile है, indigenously made surface to air missile है, अल्राइट, चलो, next, DRDO's defense materials and stores research and development establishment at DASH has developed a bulletproof jacket weighing 9 kgs from the armed forces, bulletproof jacket बन चुकी है, जिसका weight है 9 kg, ठीक है, बनाया किसने है, DRDO के defense material and store research and development established ने, जिसको बोलते हैं, DMSRDE ने, ठीक है, कहाँ पर, at which place, ये बनाई गया, कानपूर में, has developed a कानपूर and ये जो bulletproof jacket होगी, इसका weight 9 kg होगा, चलिए, next, अगला question है, honoring which Indian personality the newly discovered flowering plant species from western guards in Maharashtra was named, Argaria shradha chandra ji, ठीक है, Argaria shradha chandra ji, को सम्मानित, ये नाम दिया गया है, ठीक है, किस species का, देखो, ये कह रहा है न, कि which Indian personality, honoring किस Indian personality को new discovered flowering species from west guard in Master Bengal was, Maharashtra was awarded, Argaria shradha chandra ji, Argaria shradha chandra ji, ये एक नाम दिया गया है, किस चीज़ का, flowering plant species, flowering plant species, ठीक है, ये नाम दिया गया, ये पाया कहां गया, ये western घाट में, western घाट में, western घाट में भी कहां, गर particular state की बात करें कि, Argaria shradha chandra ji, ये एक नई flowering plant species थी, ये किस state में discover की गई, ये थी महराश्टरा में, ठीक है, महराश्टरा में, तो अब ये कह रहा गया कि, किन person को honor करने के लिए, उनके नाम पे ये रखा गया था, ये था शरद पवार जी को honor करने के लिए, ठीक है, शरद पवार जी याद रखना important है, इस question को न, most important mark करके चलिए, question क्योंकि ये पूछा जा सकता है, most important mark करके चलिएगा, next, which city will host international boxing association's 2023 man boxing world championship for the first time, man boxing world championship पहली बार होगी, और ये कह रहा है, कौन से city host करेगा international boxing association की, 2023 man boxing world championship जो की पहली बार हो रही है, कौन इसको host करेगा, ये आपका तसकेत उजबेकिस्तान, तसकेत उजबेकिस्तान होल्ड करेगा, 2023 man boxing world championship, ठीक है, ये first time हो रही है, ठीक, highest event in the sport of boxing, ये आपका क्या है, highest event in boxing, ये आपका bainial event है, bainial मतलब साल में दो बार होगा, और 2019 की मैं बात करूँ, जो आपकी championship होगी, ये होई थी रश्या में, ठीक है, ये होई थी आपकी रश्या में, next, किसने ये बुक, विस्डम फोर स्टार्टप्स फ्रॉम ग्रोनप्स डिस्कावरिंग कॉर्पॉरिट आयूर्वेदा, इस बुक के ऑथर का नाम पुछा आप से, ऑथर का नाम है, ये बुक दो लोगों ने लिखी है, R. Gopal Krishan और R. Narayan जी, तो इसका अंसर हो गया, ठीक है, बोथ, ओ स्री, इसका अंसर हो गया आपका, बोथ 2 और 3, और राइट, next, next question कह रहा है, which financial institution recently invested 137 million in the India's Green Growth Equity Fund, that is managed by Eversource Capital, Eversource Capital दोवारा manage के बग किया गया, इंडिया का Green Growth Equity Fund में invest किया गया, 137 million dollar by which financial institution, किसने इंवेस्ट किया है 137 million dollar in India's Green Growth Equity Fund, that is managed by Eversource Capital, किसने इंवेस्ट किया है, Dutch Entrepreneurial Development Bank ने, आपका 137 million dollar invest किया है, ठीक, चलिए, next, in April 2021, Vajosa Osami Sandiru was appointed as the president of, कहा के अपॉइंट किये गए थे, प्रेजिदेंट Vajosa Osami Sandiru, ये किये गए हैं आपके, Kosovo के, Kosovo के जो capital है, अगर हम इसकी capital की बात करें, वो है Pristina, और यहां की जो currency है, वो है Euro, Kosovo की, alright, next question, इन अप्रेल 2021, न्यूगन शुआन फुक और फाम मिन शी, वर elected as the president, और प्राइम मिनिस्टर और न्यूगन शुआन फुक बने हैं, प्रेजिदेंट और फाम मिन चिन बने हैं, आपकी PM, इनकों मैं लिख देता हूँ, न्यूगन शुन बने हैं आपके, प्रेजिदेंट और फाम मिन शिन, ये बने हैं आपके PM, ये पूछा जा रहा है, कहां के ये बने हैं, ये दोनों जो आपके, प्रेजिदेंट और PM बने हैं, ये बने हैं वियत नाम के, अगला question है वो बना है आपके चिंतन वैशनव जी अटल इनोवेशन मिशन लाँच किया गया था किन के द्वारा अटल इनोवेशन मिशन लाँच किया गया था नितियायोग के द्वारा ठीक है नितियायोग के द्वारा किया गया था फिर याद रखना इस इंडेक्स में अटल इनोवेशन इंडेक्स में करनाटका ने टॉप किया ठीक 2020 में अटल इनोवेशन इंडेक्स 2020 में करनाटका ने टॉप किया launch किया गया था नितिया युगद्वारा 2016 में Next है हमारा Which is the first country in the world to introduce COVID-19 vaccine for the animals called Carnivir Cove Carnivir Cove ये पहली vaccine बनी है किस के लिए animals के लिए और ये लाया कौन है किस ने introduce किये किस country ने Russia ने ठीक है गुड जॉब Russia चलो Next Where was the National Maritime Day annually celebrated National Maritime Day कब celebrate किया जाता है ये celebrate किया जाता है 5 April को और 5 April को ही एक और डे celebrate करते हैं जिसका नाम है International Day of Conscience और याद रखना 5 April को ही first time International Day of Conscience celebrate किया था तो 2020 में 5 April 2020 में International Day of Conscience celebrate किया गया था पहली बार और 5 April को हर साल हम celebrate करते हैं National Maritime Day ठीक है confuse मत होना अल दोनों में अगला question है हमारा which organization signed an MOU with Spices Board India to enhance the transparency in the supply chain in the e-spice bazaar portal using blockchain based traceability interface किस organization ने sign किया है Spice Board of India के साल ताकि transparency बनी रहे जब आप e-spice bazaar पे online supply chain होती है तो उस पे portal using blockchain based traceability interface के थूँ ठीक है ताकि transparency होता है मतलब एक check रहे लोगों पर कि कहां से क्या import export हो रहे है तो supply chain में transparency बनी रहे कोई चोरी वोरी का दिक्कत ना हो इसलिए हम ये चीज़ की है ठीक तो ये कह रहे है कि किस organization ने sign किया है M.O.U. Spice Board of India के साल किस ने किया है वो है आपका UNDP United Nation Development Board ने ठीक है फिर अगर मैं बात करूँ Spice Board of India का हमारा ये इसको S.B.I. मत लिखिए Confuse देंगे Spice Board of India का जो हम बात करते है ये बना था 1987 में ठीक है 1987 में Spice Board of India आपका बना था Next Union Environment Minister Prakash Javadekar participated in the Virtual Climate and Development Ministerial Meet on the run-up to the 26th UN Climate Change Conference of the Parties COP25 which is the whole city of COP26 COP26 ठीक है COP26 एक क्या हो रहा है कि Prakash Javadekar जो हमारे Union Minister है इन्होंने participate किया in the Virtual Climate and Development Ministerial Meet on the run-up to the 26th अभी COP26 हुई ठीक है 26th edition था ये पूछ रहा है कि हो सिटी कौन था COP26 का किस ने organize की थी आपकी COP26 ये थी Glasgow UK ने ठीक है ये organize कराई आपकी Glasgow UK ने 26th edition था ठीक है अगर मैं बात करूँ President कौन है COP26 के President कौन है ये है ये है अलोक शर्मा जी अलोक शर्मा जी ठीक है और question पूछा जाए कि COP26 में किनों ने भी participate किया था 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 थो हमारी Union Environment Minister प्रकाश जाबडेकर जी ने भी participate किया था इसमें चलिए World Economic Outlook Report के अनुसार What is the growth rate projected for India fiscal year 2022 as per the IMF IMF ने एक expected growth rate credit की है in the report World Economic Outlook ठीक है इस report में अब ये कह रहा है कि वो growth rate क्या है वो expect जो प्रोडिक्ट जो की है वो है 12.5% ठीक है President of India appointed justice dash as the chief justice of Indian President of India appointed justice N.V. Ramana N.V. important question most important question mark करके चलिएगा इसको N.V. Ramana जी को chief justice of India बनाया गया है इनको क्या बनाया गया है chief justice of India देखिए आपकी जीके का भी कितना अच्छा question है कि chief justice of India को कौन appoint करता है appointed by president बहुत ही इच्छा question है बहुत ही important है कि कौन appoint करता है president appoint करता है chief justice of India को ठीक और इस बार आपको याद रखना है ये आपके N.V. Ramana जी ये गलत हो गया 51 नहीं इसको मा कीजिए N.V. Ramana 48th बने है हमारी ये 51 नहीं 48th chief justice of India बने है N.V. Ramana जी और ये appoint किये गया है president द्वारा आल राइट तो चलिए next question Chief justice of India S.A. Bobde launched the artificial intelligence drive tool SUPACE for the Supreme Court of India what does A stand for SUPACE S.U.P.A.C.E S.U.P.A.C.E आपका homework है मेरको इसकी full form बताओ अच्छा question है important है helpful होगा मैं आपको सिरफ इसमें A की full form बताओगा लेकिन पूरे word की आपको मुझे comment करके बताना है कि artificial intelligence driven tool है SUPACE ये Supreme Court के लिए launch किया गया है इसकी full form किया है ठीक है आप सर्च करेंगे तो आपको याद होगा बहुत help मिलेगी इसमें जो A है इसकी full form है assistance जो question में पूछा गया है full form आप बताओगे ये आपका homework है आल राइट चलिए next next question है which country developed the Poseidon 2M39 torpedo which is the capable of producing radioactive tsunami radioactive tsunami लाने के लिए ये जो हमारी torpedo है जिसका नाम है Poseidon 2M39 ये एक torpedo है ये चीज़ा रखिए torpedo होता है जो पानी के अंदर-अंदर missile चली जाती है जैसे submarine launch कर दे या फिर आपकी कोई ships war ships है वो आपके launch कर दे पानी के अंदर-अंदर ही जाके enemy को attack कर देती है तो वो होते हैं torpedo ठीक तो Poseidon 2M39 आपकी capable है producing radioactive tsunami ये किस country द्वारा develop की गई है ये आपकी Russia द्वारा develop की गई है ओल राइट तो गाइस ये थे हमारे कुछ important questions आई ओप आपको session पसंद आयोगा तो session पसंद आया है तो आपको वीडियो को like करना है आपको अपने दोस्तों के साथ जिनको आप चाते हैं कि वो भी अच्छा score करें government exam में उनके साथ इस वीडियो के link को जरूर share करतें अगर आप channel पे नई है तो आपको subscribe जरूर करना है इससे हमें क्या होगा motivation मिलती रहती है motivate रहेंगे ना तो हम आपके लिए और अच्छा content बनाएंगे दिल से आप से और महनत करेंगी ताकि हमारे बच्चे जो हमसे पढ़ रहे हैं उनको बहुत benefit मिल सके ठीक है so that's all for the video Vikas signing off